नमस्कार, आज के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। SAIL RSP का ऊर्जा प्रबंधन विभाग द्वारा 2019 में उल्लेखनीय प्रदर्शन दर्ज। RSP की स्टार साइकिलिस्ट स्वाति सिंह को खेलो इंडिया यूथ गेम्स में दो स्वर्ण एवं एक रजत पदक प्राप्त। और SAIL RSP के पार्श्वांचल गांव के छात्रों एवं महिलाओं को मशरूम खेती का प्रशिक्षण प्रदान। अब समाचार विस्तार से। कैलेंडर वर्ष 2019 में SAIL Rourkela steel plant RSP के ऊर्जा प्रबंधन विभाग ईएमडी ने विभिन्न पहलुओं पर उल्लेखनीय प्रदर्शन किया है। विभाग ने आईएसओ प्रमाणन के आधार पर प्लांट में कई मील के पत्थर को पूरा करने और संयंत्र में ऊर्जा की खपत के संबंध में तकनीकी आर्थिक पैरामीटरों में सुधार करने में सक्षम था। नोडल विभाग के रूप में ईएमडी ने स्टील प्लांट को ग्लोबल स्टैंडर्ड आईएसओ 50001 ब्लास्ट फर्नेस 5 के लिए ऊर्जा प्रबंधन प्रणाली प्रमाणन, coke oven battery 6, power and blowing station PBS और न्यू प्लेट मिल विभागों में मदद की। हाल ही में सीईओ सम्मेलन कक्ष में आयोजित एक समारोह में RSP के सीईओ श्री दीपक चट्टराज ने कार्यपालक निर्देशक वर्क्स श्री पी के दास, कार्यपालक निर्देशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री राजवीर सिंह, कार्यपालक निर्देशक सामग्री प्रबंधन श्री डी के महापात्र, कार्यपालक निर्देशक परियोजना श्री पंकज कुमार, मुख्य महाप्रबंधक वित्त एवं लेखा श्री पी निगम एवं प्लांट के विभागीय ऊर्जा अधिकारी की उपस्थिति में प्रतिष्ठित प्रमाण पत्र प्राप्त किया।
अगस्त 2019 में सीआईआई पूर्वी क्षेत्र द्वारा आयोजित फाइव स्टार ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार प्रतियोगिता में RSP के ईएमडी ने भी भाग लिया और बड़े पैमाने पर श्रेणी में 4.5 स्टार से सम्मानित किया गया। ईएमडी कर्मी समूह का सक्रिय उपायों के द्वारा संयंत्र की ऊर्जा दक्षता बढ़ाने में महत्वपूर्ण योगदान था। प्रयासों ने न केवल प्लांट की तकनीकी अर्थव्यवस्था को बेहतर बनाने में मदद की, बल्कि बेहतर उत्पादकता और बचत भी सुनिश्चित की। टीम ने कोल डस्ट इंजेक्शन सीडीआई और पल्वराइज्ड कोल इंजेक्शन पीसीआई प्रणाली में अनुभव के आधार पर नाइट्रोजन प्रेशर समस्या का सावधानीपूर्वक विश्लेषण किया और सफलतापूर्वक हल किया। इस प्रयास के कारण प्रति घंटे 2000 सामान्य cubic metre high pressure nitrogen gas की बचत हुई, जो लगभग एक दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए का है। टीम ने पीबीएस में लगभग पाँच से छह टन प्रति घंटे निकलने वाली भाप की समस्या को भी सफलतापूर्वक समाप्त कर दिया। इसने लगभग एक एम डब्ल्यू पी बी एस में बिजली के उत्पादन को बढ़ाया है। कोकोवन बैटरी 6 के सी डी सी पी के अतिरिक्त भाप अब पीबीएस प्रक्रिया स्टीम लाइन में उपयोग की जा रही है। इस प्रकार लगभग चार दशमलव आठ करोड़ रुपया प्रति वर्ष की बचत होती है। इसके अलावा विभाग ने संयंत्र की प्रक्रिया की आवश्यकता के लिए नाइट्रोजन प्रेशर में सुधार के लिए स्पेशल प्लेट प्लांट को एक वैकल्पिक नाइट्रोजन लाइन प्रदान करने सहित कई अन्य पहल भी की है। ज्ञान और कौशल अवधारणा पर जोर देने वाले विभाग ने एक गहन शिक्षण कार्यक्रम L T T E learning together team E M D शुरू किया है, जहां विभाग के विभिन्न महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा की जाती है और कार्मिक समूह के बीच साझा किया जाता है। स्वर्णिम दौर को जारी रखते हुए Rourkela steel plant RSP के ऑक्सीजन प्लांट के श्री अमर सिंह एवं श्रीमती उमा देवी की सुपुत्री एवं RSP के स्टार साइकिलिस्ट स्वाति सिंह ने गुवाहाटी में आयोजित तीसरे खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 के साइकिलिंग में दो स्वर्ण पदक जीता है।
स्वास्ति ने अंडर 21 व्यक्तिगत इवेंट 3000 मीटर साइकिलिंग में ओडिशा के लिए दो स्वर्ण पदक जीता। स्टार साइकिलिंग चालक ने चार घंटा बीस दशमलव दो तीन सात समय में दूरी तय कर स्वर्ण पदक जीता। इसके पहले उसने अंडर 21 वर्ग में 7500 मीटर ट्रैक स्क्रेच स्पर्धा में स्वर्ण पदक और अंडर 21 वर्ग में 7 किलोमीटर मास स्टार्ट स्पर्धा में रजत पदक जीता था। उल्लेखनीय है कि स्वाति ने RSP के साइकिलिंग कोच श्री सुशील दास के नेतृत्व में बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम में साइकिलिंग की बारीकियां को सीखा है। श्री दास के एक अन्य नायक दिनेश कुमार ने भी उसी राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में एक स्वर्ण पदक और एक कांस्य पदक जीता है। विशेष रूप से दिनेश परिधीय क्षेत्र के एक नवोदित साइकिलिंग चालक RSP द्वारा आयोजित ग्रीष्मकालीन कोचिंग शिविर में पहचाने गए थे। उन्होंने बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम में अपना प्रशिक्षण जारी रखा और एक होनहार साइकिल चालक के रूप में विकसित हुए। RSP द्वारा तैयार किए गए दोनों साइकिल चालक क्षेत्र राज्य के साथ साथ राष्ट्र के लिए और अधिक गौरव हासिल करने के लिए तत्पर है। उल्लेखनीय है कि युवा भारत और खेल की मंत्रालय भारत सरकार द्वारा खेलो इंडिया कार्यक्रम को देश में खेल संस्कृति को पुनर्जीवित करने के लिए शुरू किया गया है, जो हमारे देश में खेले जाने वाले सभी खेलों के लिए जमीनी स्तर पर मजबूत ढांचा तैयार करने और एक महान खेल राष्ट्र के रूप में भारत की स्थापना के लिए भारत में प्रारंभ किया गया है। Rourkela steel plant RSP के पार्श्वांचल विभाग संस्थान में प्रशिक्षण केंद्र में 13 एवं 14 जनवरी को दो दिवसीय मशरूम खेती प्रशिक्षण आयोजित किया गया। RSP के महाप्रबंधक प्रभारी सीएसआर श्री एम वेंकट अप्पाराव ने प्रशिक्षण कार्यक्रम के उद्घाटन एवं समापन दोनों सत्र की अध्यक्षता की। विभाग के अन्य वरिष्ठ अधिकारी और कर्मचारी भी इस अवसर पर उपस्थित थे। बिसरा ब्लॉक के बिसरा हाई स्कूल की वार्डन एवं शिक्षिका सहित कुल 10 छात्र नुआगांव ब्लॉक के रेलापोश गांव की पांच महिला एवं बालिकाओं ने इस प्रशिक्षण कार्यक्रम में भाग लिया। सत्रों में धिंगरी चत्तू मशरूम उत्पादन प्रक्रिया के सैद्धांतिक जानकारी के साथ साथ व्यावहारिक प्रदर्शन भी शामिल था। सीएसआर विभाग के दोनों प्रशिक्षित मास्टर प्रशिक्षक श्री तेंतुस भेंगरा और श्री बेनेडिक्ट एक्का एवं दलपोश गांव के सुमन डब्ल्यूआरसी की पूर्व मास्टर प्रशिक्षक सुश्री कमला टोप्पो द्वारा प्रशिक्षण प्रदान किया गया।
औपचारिक उद्घाटन एवं समापन समारोह का संचालन श्री बेनेडिक्ट एक्का ने किया। गौरतलब है कि आईपीडी की मदर कल्चर उत्पादन केंद्र ग्रामीणों को मशरूम की खेती के माध्यम से उपार्जन करने में मदद करने हेतु सक्रिय रूप से शामिल है। पार्श्वांचल विभाग विकास संस्थान से मदर कल्चर लेने के बाद दलपोष का महिला संसाधन केंद्र मशरूम के बीज का उत्पादन कर रहा है, जिसे राउरकेला तथा उसके आसपास के क्षेत्र में मशरूम का उत्पादन करने वाले किसानों और प्रशिक्षार्थियों को बेचा जा रहा है। इसी के साथ आज के हिंदी समाचार समाप्त होते हैं। नमस्कार।